नमस्कार दोस्तों मैं इस चैनल का होस्ट और आप सभी का दोस्त और एक बार मैं इस चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ आपको पता है जैसे कि मैं इस चैनल के द्वारा बहुत सारे विश्यों पे आपको वीडियो शेर करता हूँ आज जो वीडियो मैं आपको शेर करने वाला हूँ वो वीडियो है LIC में जॉब आपरोजिटिस के बारे में जैसे कि हमें पता है LIC में मैनेजरल जॉब आपरोजिटिस खुली हुई है और उसके रिलेटेड में ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ मेरी सबी पैरे दोस्तों को एक रिक्वेस्ट है दर्खवास्त है कि आप ये वीडियो आखिर तक देखिएगा ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकरी मिले दोस्तों जैसे कि हम देख रहे हैं बहुत सारे दिनों से हम जॉब रिलेटेड और बहुत सारे कोर्से लेटेड वीडियो बना रहे हैं और उसके द्वारा मैं आपसको इंफॉर्मेशन देता रहता हूँ अगर आप इस मेरे चैनल पे नए हो अभी तक आपने ये मेरा एकडेमिक यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से मेरी दर्ख्वास्त है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें साथ ही में यहाँ पे जो बेल आइकउन दिख रहा है उसको भी प्रेस करें ताकि आपको इस प्रकार की वडियो की नहीं नहीं नोटिफिकेशन साब को मिलती रहेंगी और हम दोनों मिलके अपडेट करते रहेंगे तो दोस्तो आज की सुडियो में हम देखेंगे जो अपरिटीटीज है नोकरिया की जो अपरिटीटीज है जॉब की जो अपरिटीज है लाइसे में कौन सी है क्या है जिसके हम इता है इस संस्थान में यह जो government का संस्थान है सरकारी संस्थान है इस संस्थान में बहुत सारी job opportunities हैं और ओ भी managerial job opportunities हैं तो किसके लिए मिलेगा scope कोन होगा वहाँ पे manager और वहाँ पे क्या qualification है उसका date क्या है कहां जाके हमें application करना है यह सारी चीज़े आज हम इस video में देखने वाले हैं तो मेरे प्यारे दोस्तों को दरखवास्त है कि आप यह video आंतो तक देखिएगा साथ ही में यहाँ पर जो मेरा channel है उसको भी subscribe करना ना भूलिएगा और साथ ही में यहाँ पर जो यहाँ पर bell icon दिख रहा है उसको भी press करना भूलिएगा ताकि हम इस प्रकार की videos आप तक भेजते रहेंगे और उसकी notifications आपको अपने आप मिलती रहेंगे तो प्यारे दोस्तों शुरू करते हैं बिना time गवाएं आज का ये वीडियो और देखते हैं LIC में क्या opportunities है और हमें उसको कैसे grab करना है तो जैसी के हमें पता है LIC में भहुत सारी opportunities है और उसके बारे में ये वीडियो मैंने बनाया है और मैं बना रहा हैं तो कौन सा पोस्ट है जहां पे हम आज LIC में application करने जा रहा है तो पोस्ट का नाम है insurance advisor इंशुरंस advisor का post है जो LIC में life insurance corporation में वहाँ पे ये post create किया गया है और उसके लिए अभी दिन पत्र मंगवाए जा रहे हैं उसके लिए applications मंगवाए जा रहे हैं और उसका पोस्ट का नाम है insurance advisor और qualification क्या है देखते हैं बद प्यारे दोस्तों अगर हाँ पे हमें managerial post के लिए LIC में application करना है तो उसके लिए qualification है आपको सिर्फ commerce का graduate होना जरूरी है मेरे सबी पहरे दोस्तों को पता है बताना जरूरी है मेरे पहरे दोस्तों को मुझे बताना अच्छा लगेगा कि अगर आप commerce के graduate हो अगर आपने commerce किया है अगर आपने वह भी किया है तो काफी अच्छा है तो आज यहां पर हम बात करेंगे LIC में अगर हमें जॉब लेना है insurance advisor का तो qualification है commerce graduate होना है आपको become होना जरूरी है अगर आपने become किया है तो आप eligible हो जाते हो साथ ही में हम देखिए कितने सारे post है जिसके लिए और जिनके लिए यह application मंगवाया जा रहा है तो post है number of post है 100 100 post है वहां पे 100 seats हैं जिसके लिए application किया जा रहा है तो यह काफी तगड़ा number of post है काफी सारे post वहां पे बरने जाने हैं तो मेरे सबी पैरे दोस्तों को रखवास्त है कि आप देखिएगा अंतर तक देखिएगा और इसकी सबसाब application कीजिएगा salary कितने मिलेगा यह बारे में हम बात करेंगे salary मिलेगा 7000 से लेकर 25000 तक आप सबी लोगों को यहां से एक अंदाजा आ सकता है कि post कौन सा है qualification क्य salary मिलेगा 7000 से लेकर 25000 तक तो मेरे पैरे दोस्तों की काफी तगड़ा है पूर्सनिटीज है आप इसको application करेंगे तो आप यह job मिल सकता है और देखते हैं हम हमें कहां पर जाना है और कैसे application करना है यह है जहां पर जाकि हमें official website पर जाकर हमें application करना है इस website को अगर हम जाएंगे देखेंगे तो हम application कर पाएंगे तो मेरे सबी पहरे दोस्तों से एक दरख्वासत है कि आप इस site को widget कीजिएगा पूरा अड़ प्रॉपर तरीके से पढ़िएगा और उसके बाद apply कीजिएगा ताकि आपको इस प्रकार की जानकर यह अच्छी त कीजिएगा और साथ में जो भी application है जो भी advertisement उसको ध्यान से पढ़िएगा और उसके बाद ही application कीजिएगा एक सिर्फ एक प्राथा मिक्स वरुप की जानकारी मैंने यहां पर दी है मुझे लगता है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद अगर पसंद आया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि आपको इस प्रकार के वीडियो मिलते रहेंगे और हम दोनों इस वीडियो के दोरा और इस चैनल के दोरा जुड़े रहेंगे तो आज के लिए इतना ही पैरे में दोस्तों आगे वाले वीडि तब तक के लिए धन्यवाद